Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, मैं आपको इस वीडियो में पूरा MCC का counseling प्रोसेस समझाऊंगा कि कैसे कैसे counseling करवानी है आपको। इसमें first round, second round, third round, state round सबके बारे में इसमें पूरी डिटेल के साथ में, फ्लो चार्ट के साथ में समझाऊंगा, ताकि आपको किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं रहेगा Counselling के बारे में। तो जैसे ही नीट का Result आ जाएगा फोर्टीन जून 24 को, उसके 10 या 15 दिन बाद MCC की Counselling स्टार्ट हो जाएगी और उसके बाद स्टेट की Counseling हो जाएगी। रूल ऐसा है कि पहले MCC का first round कंप्लीट होता है, फिर स्टेट का, फिर MCC का second राउंड, फिर स्टेट का second राउंड, फिर MCC का थर्ड राउंड, फिर स्टेट का थर्ड राउंड। इस प्रकार से ये Counselling चलती रहती है। तो आइए मैं आपको यहाँ फ्लो चार्ट से समझा देता हूं कि कैसे आपको MCC और स्टेट का Counseling करवाना है। साथ साथ में स्टेट का भी बताता जाऊंगा और MCC का आपको इस फ्लो चार्ट से समझा देता हूं ताकि आपको अच्छी तरह समझ में आ जाए। ये फ्लो चार्ट हमने अपने बुक में भी समझा रखा है और first round second राउंड के कॉलम वाइज समझा रखा है कि कैसे आपको किस राउंड में क्या एक्टिविटी करनी है। ये सब कुछ हमारी MCC की बुक में अवेलेबल है, स्टेट की बुक में भी ये अवेलेबल है। तो फ्लो चार्ट से मैं आपको इसमें पूरा प्रोसेस समझा देता हूं ताकि आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी Counselling के दौरान। तो सबसे पहले आपको MCC की वेबसाइट पर registration करना है, mcc.nic.in की वेबसाइट पर। तो ये Counselling दो प्रकार की होती है, एक 15% all india quota के लिए होती है जिसकी Counselling MCC द्वारा करवाई जाती है और उसमें DU और BHU, AMU ये भी शामिल होते हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी में, और ESIC, डीम्ड ये भी शामिल होते हैं। DU और IP कोटा भी MCC द्वारा ही करवाया जाता है। बाकी 85% के लिए स्टेट द्वारा Counselling करवाई जाती है, 15% all india quota के लिए MCC द्वारा Counselling करवाई जाती है। तो सबसे पहले आपको MCC की वेबसाइट पर registration करना है। Registration के लिए नीट के Result के बाद में MCC द्वारा शेड्यूल जारी किया जाएगा। जब MCC का शेड्यूल जारी हो जाएगा तो हम आपको बता देंगे कि इस डेट को ये इवेंट है। इसके MCC के चार राउंड होते हैं mbbs के लिए और छह राउंड होते हैं bds और BSc Nursing के लिए। तो mbbs के लिए जो चार राउंड होते हैं उसमें first round, second round, third round, stray round होता है, और फिर जो bds और BSc Nursing के लिए होता है उसमें mop up वन और mop up टू होता है। इसलिए छह राउंड होते हैं bds और BSc Nursing के लिए। तो जैसे ही MCC का शेड्यूल आ जाएगा आप registration करेंगे शेड्यूल के अकॉर्डिंग। Registration जैसे ही हो जाएगा, registration fees इसमें जो लगती है इसमें दो प्रकार की fees होती है, एक होती है एप्लीकेशन fees और दूसरी होती है सिक्योरिटी मनी। जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए जो registration fees और सिक्योरिटी मनी होती है इलेवन थाउजेंड डिपॉजिट होती है, जिसमें वन थाउजेंड registration fees होती है और टेन थाउजेंड सिक्योरिटी मनी होती है। और इसमें जो EWS, sorry OBC, SC, ST के लिए जो registration fees लगती है फाइव हंड्रेड रुपीज लगती है और सिक्योरिटी मनी फाइव थाउजेंड रुपीज होती है। सिक्योरिटी मनी अगर आप कोई बीच में seat छोड़ते हैं अलॉट होने के बाद second round, third round, stray round में, तो आपकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाती है, नहीं तो आपकी सिक्योरिटी मनी रिफंडेबल होती है। जनरल ईडब्ल्यूएस की कंडीशन में टेन थाउजेंड रिफंड होगी और ओबीसी, एससी, एसटी की कंडीशन में फाइव थाउजेंड रिफंड हो जाएगी अगर आपकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट नहीं होती है तो। फॉरफिट कैसे होती है ये मैं आपको आगे साथ साथ बताता जाऊंगा इस वीडियो में। तो सबसे पहले आप MCC पर registration fees और सिक्योरिटी fees डिपॉजिट करके registration करेंगे MCC की वेबसाइट पर और शेड्यूल के मुताबिक first round के लिए चॉइस फिल करेंगे। चॉइस फिल आपको कैसे करना है वो मैंने हम बुक में समझा रखा है, आप हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। कैसे डाउनलोड करेंगे इस वीडियो में मैं आगे बता देता हूं, उसमें उसके अकॉर्डिंग आप चॉइस फिल कर सकते हैं। तो first round के आप MCC की चॉइस फिल करेंगे। जैसे ही first round की चॉइस फिल हो गई उसके बाद में शेड्यूल के अकॉर्डिंग first round का Result अलॉट हो जाएगा। जैसे ही Result अनाउंस होगा उसमें दो प्रकार की कंडीशनें होंगी। दो प्रकार की कंडीशनें का मतलब या तो स्टूडेंट को seat अलॉट होगी या स्टूडेंट को seat अलॉट नहीं होगी, दो ही कंडीशन होती हैं। अगर MCC के first round में जिन कैंडिडेट्स को seat अलॉट नहीं होती है चॉइस के मुताबिक, वो second राउंड की सीधे ही चॉइस फिल में जाएंगे, उनको कोई एक्टिविटीज नहीं करनी है। दूसरी बात, अगर first round में किसी कैंडिडेट को seat अलॉट हो जाती है, उसने जो चॉइस फिल की थी उसके अकॉर्डिंग seat उसको अलॉट हो जाती है, तो वो seat पर अगर ज्वाइन करना चाहता है तो वो कॉलेज जाकर के ज्वाइन कर सकता है। अगर वो ज्वाइन नहीं करना चाहता है तो फ्री एग्जिट ले सकता है। फ्री एग्जिट का मतलब उसको कुछ भी नहीं करना है, कहीं नहीं जाना है, सीधे ही वो second राउंड की चॉइस फिल करेगा। उसकी सिक्योरिटी मनी कोई फॉरफिट नहीं होगी, उसकी security money as it is ही रहेगी। तो वो फ्री एग्जिट होता है, उसको कुछ भी नहीं करना है, सीधा ही second राउंड का वेट करना है। अगर आप first round में आपको मनचाही seat मिल गई, seat ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन करने के लिए कॉलेज जाएंगे, वहां fees डिपॉजिट करेंगे और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट करेंगे कॉलेज में जाके के, तो आपका first round में admission हो जाएगा। आपने first round में admission ले लिया है, जब आप admission लेंगे तो आपसे एक अपग्रेडेशन फॉर्म लिया जाएगा, एक ऑप्शन फॉर्म लिया जाएगा, उसमें आपसे ये पूछा जाएगा कि क्या आप इस seat से संतुष्ट हैं, आगे की Counselling करवाना चाहते हैं या नहीं करवाना चाहते हैं, तो आपने उसमें यस और नो का ऑप्शन फिल करना है। तो अगर आप आगे चॉइस से अपग्रेड करना चाहते हैं, दूसरी कॉलेज में अपग्रेडेशन करना चाहते हैं, तो यस का ऑप्शन देंगे। अगर आप first round की seat से संतुष्ट हैं, आगे नहीं जाना चाहते, तो वहां पर आप नो का ऑप्शन दे देंगे कि मैं अपग्रेड नहीं करना चाहता। नो की कंडीशन में आपकी Counselling वहां ही एंड हो जाती है, आगे आप Counselling में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। ये उन कंडीशन में होता है जो कॉलेजेस जिनको दिल्ली AIIMS मिल गया, उसके बाद तो उन्होंने क्या अपग्रेड करना है, या फिर उनको अच्छी कॉलेज मिल गई, डिजायर्ड अपना AIIMS मिल गया स्टेट का, आगे वो नहीं करना चाहते, तो ऐसी कंडीशन में आप नो सेलेक्ट कर सकते हैं कि मैं आगे पार्टिसिपेट नहीं करना चाहता, आपकी Counselling वहीं एंड हो जाएगी और आपको आगे mbbs के लिए क्लासें जब स्टार्ट होंगी तब आपको कॉलेज ज्वाइन करना है। अगर आप यस का ऑप्शन देते हैं कि मैं अपग्रेड करना चाहता हूं फर्स्ट वाली seat को, तो यस का ऑप्शन देने के लिए, देने के बाद में आप second राउंड की चॉइस फिल कर सकते हैं, उसमें अपग्रेड लगा सकते हैं second राउंड में seat के लिए, यानी कि second राउंड में आप चॉइस फिल कर सकते हैं। अगर आपने यस का ऑप्शन दिया है कि मैं अपग्रेड करना चाहता हूं तो आप second राउंड की चॉइस फिल करेंगे यहां पर। अगर आपने second राउंड में कॉलेज में ज्वाइन कर लिया और second राउंड की चॉइस फिल करने से पहले आप ये सोच रहे हैं कि मैंने जो first round की कॉलेज ज्वाइन किया है उसको मैं रिजाइन देना चाहता हूं, तो आप यहां रिजाइन भी दे सकते हैं, आप रिजाइन दे सकते हैं और रिजाइन दे करके भी आप second राउंड की चॉइस फिल कर सकते हैं, सीधे आप second राउंड की चॉइस फिल कर सकते हैं। तो ये मैंने आपको कंडीशन बता दी है और ये कंडीशन मैंने बुक में भी समझा दी है। बुक का first round बुक में ये समझा दिया है first round कैसे होगा, second राउंड कैसे होगा।
तो ये तो थी सारी first round की कंडीशन है, आपको जब seat अलॉट होती है तब की कंडीशन है और आपको seat अलॉट नहीं होती है तब की कंडीशन है ये। तो दो प्रकार के कैंडिडेट इसमें second राउंड में चॉइस फिल करेंगे, या तो जिनको first round में seat नहीं मिली है वो इसमें चॉइस फिल करेंगे second राउंड के लिए, या फिर जिन्होंने first round में seat ज्वाइन कर ली है और अपग्रेड का ऑप्शन दिया है वो कैंडिडेट भी इसमें चॉइस फिल करेंगे। ऐसे कैंडिडेट भी चॉइस फिल करेंगे जिसमें first round में registration नहीं किया है, वो second राउंड में registration करके चॉइस फिल कर देंगे यहाँ। अब यहाँ से कार्रवाई होती है आगे second राउंड की। तो second राउंड का शेड्यूल के अकॉर्डिंग जिन्होंने registration नहीं किया है वो registration कर देंगे और चॉइस फिल करेंगे फिर शेड्यूल के अकॉर्डिंग second राउंड की। अब second राउंड की चॉइस फिल कर देंगे। second राउंड की जब चॉइस फिल करेंगे उसके बाद में second राउंड का seat अलॉटमेंट हो जाएगा। seat अलॉटमेंट में फिर वो दो ही कंडीशनें होती हैं। seat अलॉटमेंट में दो कंडीशनें ये होती हैं कि या तो second राउंड में आपको seat अलॉट हो गई या second राउंड में seat अलॉट नहीं हुई। अगर आपको seat अलॉट हो गई तो क्या करना है, seat अलॉट नहीं हुई तो क्या करना है। अब second राउंड में आपको seat अलॉट नहीं हुई है तो सीधे आप थर्ड राउंड की चॉइस फिलिंग में जाएंगे। second राउंड में अगर आपको seat अलॉट नहीं हुई है तो सीधे ही आप थर्ड राउंड की चॉइस फिलिंग में चले जाएंगे। अगर आपको second राउंड में seat अलॉट हो गई है, अगर आपको second राउंड में seat अलॉट हो गई तो इसमें दो कंडीशनें हैं। आप यहाँ एग्जिट भी ले सकते हैं, आप यहाँ उस seat को छोड़ सकते हैं, ज्वाइन नहीं करना चाहना चाहते तो कॉलेज में जाने की जरूरत नहीं है, आप छोड़ सकते हैं। आपको स्टेट में अच्छी seat मिल गई है या आप सोच रहे हैं कि मैं तीसरे राउंड में चला जाऊंगा, इसमें मैं जाकर के ज्वाइन नहीं करना चाहता हूं, तो एग्जिट तो यहाँ कर लेंगे, लेकिन जो आपने security money five thousand rupees OBC SC ST condition में डिपॉजिट कर रखी है और टेन थाउजेंड जनरल ईडब्ल्यूएस में कर रखी है, तो ये सिक्योरिटी मनी आपकी फॉरफिट हो जाएगी, जब्त हो जाएगी। अगर आप यहाँ seat छोड़ते हैं तो stray vacancy round में अगर आप पार्टिसिपेट करना, सॉरी थर्ड राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो फिर से आपको ये सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करनी होगी, registration करना होगा, तब जाके आप थर्ड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो एक कंडीशन तो ये है कि आप seat को छोड़ सकते हैं और थर्ड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लेकिन आपको सिक्योरिटी मनी फिर से डिपॉजिट करनी होगी यहाँ पर। अगर आप second राउंड की seat को ज्वाइन कर लेते हैं तो ज्वाइन करने के बाद आपके पास में फिर वो ऑप्शन फॉर्म यहाँ फिल करना पड़ेगा। ऑप्शन फॉर्म में यह है कि क्या आप इस second राउंड की seat को अपग्रेड करना चाहते हैं थर्ड राउंड में, तो आप यस ऑप्शन दे सकते हैं यहाँ पर। अगर आप इस second राउंड की seat से संतुष्ट हैं तो नो ऑप्शन दे दो और आप आगे की Counselling के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे, लेकिन आपको रिफंड मिलेगा। देखो first round में आप किसी भी कंडीशन में हो रिफंड जरूर मिलेगा आपको, चाहे आप छोड़ते हो, ज्वाइन करते हो, कुछ भी हो, first round फ्री एग्जिट है, उसमें आपको सिक्योरिटी मनी मिलेगी ही मिलेगी, रिफंड मिलेगा। लेकिन second राउंड में आपको रिफंड नहीं मिलेगा अगर आप ज्वाइन नहीं करते हैं तो रिफंड तो नहीं मिलेगा, लेकिन आप आगे की Counselling के लिए फिर से सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करके पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो यहाँ विलिंग देंगे। अगर आप यहाँ फर्दर Counselling नहीं करवाना चाहते हैं, इस second राउंड की seat से संतुष्ट हैं तो रिफंड तो आपको मिल जाएगा, लेकिन आपकी Counselling यहाँ एंड हो जाएगी। अगर आप अपग्रेड करना चाहते हैं तीसरे राउंड में तो तीसरे राउंड में अपग्रेड के लिए फिर आप सीधे जा सकते हैं थर्ड राउंड की चॉइस फिल के लिए। यानी थर्ड राउंड में आपको फिर से चॉइस फिल करनी है इस seat को अपग्रेड करने के लिए। अगर आप बीच में ये छोड़ना भी चाहते हैं, इस seat को रिजाइन करना चाहते हैं, तो जो second राउंड का Result है उसके दो दिन बाद में इस seat को छोड़ सकते हैं। आपकी सिक्योरिटी मनी फोरफिट तो हो जाएगी, लेकिन आप seat को छोड़ सकते हैं। ये आ, मतलब ये कंडीशन है इसमें, आप seat को यहाँ छोड़ सकते हैं। अब यहाँ पर है थर्ड राउंड की चॉइस फिल के लिए। अब थर्ड राउंड के अंदर ऐसे कैंडिडेट आएँगे, पार्टिसिपेट करेंगे जो second राउंड की seat, जो second राउंड की seat उनको अलॉट नहीं हुई है वो पार्टिसिपेट करेंगे। दूसरे जिन्होंने second राउंड की seat ज्वाइन कर रखी है और वो कैंडिडेट ज्वाइन करने के बाद में वो या तो रिजाइन करते हैं या रिजाइन करते हैं या अपग्रेड का ऑप्शन देते हैं, वो भी यहाँ चॉइस फिल करेंगे। वो कैंडिडेट भी दोबारा सिक्योरिटी फिल, सिक्योरिटी fees फिल करके फिर से चॉइस फिल करेंगे, जो फ्री सॉरी एग्जिट ले रहे हैं, अपनी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट करवा रहे हैं, तो वो भी यहाँ थर्ड राउंड में चॉइसें फिल करेंगे। अब थर्ड राउंड में चॉइस फिल करेंगे तो आगे second राउंड की Counselling यहाँ एंड हो जाती है। आगे मैं थर्ड राउंड की कंडीशनें आपको यहाँ बता देता हूँ। अब थर्ड राउंड में जिस प्रकार से आपने चॉइस फिल कर दी, चॉइस के अकॉर्डिंग, मेरिट के अकॉर्डिंग seat अलॉटमेंट होगा, तो seat अलॉटमेंट होगा तो seat अलॉटमेंट भी उसी प्रकार से होगा जिस प्रकार से आपने चॉइसें दे रखी है। उसमें भी दो कंडीशनें होंगी, या तो seat अलॉट होगी या फिर seat अलॉट नहीं होगी। अगर आपको seat अलॉट नहीं होती है तो आप सीधे इसमें stray vacancy round में जा सकते हैं। stray vacancy round में आप यहाँ जा सकते हैं और ऐसे कैंडिडेट भी stray vacancy round में जा सकते हैं जो फ्रेश चॉइस फिल करेंगे। यहाँ चॉइस फिल फ्रेश होती है, फ्रेश registration भी कर सकते हैं। इसमें फ्रेश registration सभी राउंड में अवेलेबल है। तो ये अगर आपको seat अलॉट नहीं होती है तो आप स्ट्रे में जाके सीधे ही चॉइस फिल करेंगे वहां पर। इसके बाद में अगर आपको seat अलॉट हो जाती है तो एग्जिट ले सकते हैं आपको, अगर स्टेट में seat मिल जाती है, लेकिन स्ट्रे के लिए आप एलिजिबल नहीं रहेंगे अगर यहाँ एग्जिट लेते हैं, और आपकी सिक्योरिटी मनी भी यहाँ फॉरफिट हो जाएगी। अगर आप यहाँ ज्वाइन कर लेते हैं तो आपकी Counselling यहाँ एंड हो जाती है और आपको रिफंड मिल जाएगा। तो थर्ड राउंड में सिर्फ दो ही कंडीशन है, या तो आप एग्जिट करेंगे, एग्जिट करेंगे तो stray vacancy round में सी पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे और आपकी सिक्योरिटी मनी है वो फॉरफिट हो जाएगी, या फिर ज्वाइन कर लेंगे तो यहां पर आपकी Counselling एंड हो जाएगी यस के ऑप्शन में। यस के ऑप्शन में अगर आपको seat अलॉट हो जाती है थर्ड राउंड में तो आप किसी भी प्रकार से stray vacancy round में नहीं जा सकते, ये कंडीशन क्लियर है यहाँ पर। अगर आपको seat अलॉट नहीं होती है तो इसमें फ्रेश registration कर सकते हैं वो कैंडिडेट जिन्होंने अभी तक registration नहीं किया है या जिनकी सिक्योरिटी मनी फोरफिट हो गई है, second round तक, फिर से बोलता हूं, second राउंड तक सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो गई है। फर्स्ट और second राउंड में जिन्होंने admission नहीं लिया है वो कैंडिडेट stray vacancy round में फ्रेश registration के लिए एलिजिबल हैं, फ्रेश registration कर सकते हैं। लेकिन जिनको थर्ड राउंड में seat अलॉट हो गई, ज्वाइन नहीं किया, वो फ्रेश registration नहीं कर सकते, वो इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। यहां स्टूडेंट को बहुत कंफ्यूजन होता है। फिर से बोल देता हूं, जिन कैंडिडेट ने first round में seat अलॉट करवा ली, ज्वाइन नहीं किया, second राउंड में seat अलॉट करवा ली, ज्वाइन नहीं किया, वो यहां थर्ड राउंड में उन्होंने अगर seat नहीं मिली उनको या seat नहीं ली, वो यहां फ्रेश registration करके स्ट्रे के लिए एलिजिबल हैं। यहां बहुत डाउट होता है, ये डाउट बिल्कुल क्लियर कर लें। थर्ड राउंड में एक बार seat अलॉट हो जाती है, स्ट्रे में नहीं जा सकते, लेकिन फर्स्ट और second में अलॉट हो गई, थर्ड में अलॉट नहीं हुई तो स्ट्रे में जा सकते हैं। तो स्ट्रे में फ्रेश registration जिन्होंने अभी तक registration नहीं किया है वो स्टूडेंट भी जा सकते हैं, और मैंने जो कंडीशन बताई वो स्टूडेंट भी जा सकते हैं। अब आ गए यहाँ आप स्ट्रे वैकेंसी में थर्ड राउंड तक का कंप्लीट बता दिया मैंने। stray vacancy round में दो कंडीशन है, या तो आपको seat अलॉट होगी या seat अलॉट नहीं होगी। जब seat अलॉट होगी तो आप ज्वाइन कर लेंगे कॉलेज में और आपका रिफंड वापस आ जाएगा। अगर आपको seat अलॉट नहीं हुई तो Counselling MBBS के लिए एंड हो जाती है और आप एलिजिबल रहेंगे रिफंड के लिए। लेकिन यहाँ एक कंडीशन है, अगर आपको stray vacancy round में seat अलॉट हो जाती है और आप ज्वाइन नहीं करते हैं तो आप अगले साल नीट की Exam नहीं दे सकते। एक साल के लिए आप नीट की Exam देने के लिए बैन कर दिए जाएंगे और सिक्योरिटी मनी फॉरफिट कर दी जाएगी आपकी। तो ये तो था MBBS के लिए चार राउंड्स का मैंने आपको सब कुछ पूरा प्रोसेस बता दिया है। अब बात करेंगे आगे पांचवें और छठवें राउंड जो bds और BSc Nursing के लिए होता है उसकी हम यहाँ बात करेंगे। तो वो होता है mop up round और mop up टू राउंड। तो इसमें अगर जिन कैंडिडेट्स को BSc Nursing और bds में admission लेना है, यहाँ फर्स्ट फ्रेश registration भी होता है, लेकिन ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने mbbs के लिए या bds के लिए पहले first round, second round, third round stray में registration कर दिया, उनको registration करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन जिन्होंने registration नहीं किया है वो यहाँ फ्रेश registration कर सकते हैं। अब mop up के लिए यहाँ फ्रेश registration करेंगे bds और BSc Nursing के लिए। अब mop up में आपको seat अलॉट होगी या नहीं होगी, दो कंडीशनें होगी। अगर seat अलॉट नहीं होगी तो आप उसी चॉइस पर, यहाँ चॉइस फिल भी होगी आपके लिए bds और BSc Nursing के लिए, उसी चॉइस पर mop up टू कंडक्ट होगा, फ्रेश चॉइस नहीं ली जाएंगी। और उसके बाद अगर आपको seat अलॉट हो जाती है तो आप ज्वाइन करेंगे और आपकी Counselling यहीं एंड हो जाएगी, आप आगे mop up टू में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं, आप mop up टू में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। अगर आपको seat अलॉट नहीं होती है उस कंडीशन में ही आप mop up टू में पार्टिसिपेट करेंगे। और यहां पर अगर आपको seat अलॉट नहीं होती है तो Counselling एंड हो जाती है, रिफंड आपको मिल जाएगा। seat अलॉट हो गई तो आपको ज्वाइन करना है और आप एलिजिबल रहेंगे रिफंड के लिए। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है, फिर भी ये प्रोसेस चेंज होता रहता है हर साल। जैसे ही चेंज होगा इसमें कुछ मैं आपको दोबारा समझा दूँगा, जो चेंज होगा वो दोबारा से समझा दूँगा कि ये चेंजिंग हुआ है जब MCC का इंफॉर्मेशन बुलेटिन आएगा तब। आप ऐसे ही स्टेट में admission ले सकते हैं। आप first round MCC का करवाएँगे, उसके बाद first round स्टेट का होता है, तो MCC के first round में आपको seat अलॉट होगी, आप नहीं लेना चाहते तो स्टेट में जा सकते हैं। स्टेट के first round में seat अलॉट होगी, नहीं लेना चाहते तो MCC के फर्स्ट second राउंड में ले सकते हैं। MCC के second राउंड में seat अलॉट होगी, नहीं लेना चाहते सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी, स्टेट में ले लेंगे। second राउंड में स्टेट में नहीं लेना चाहते हैं तो सिक्योरिटी मनी स्टेट के फॉरफिट हो जाएगी। स्टेट के अलग अलग रूल हैं, वो हमारी स्टेट की बुक में है, तो वो स्टेट के रूल हैं। फिर आप MCC के थर्ड राउंड में आएँगे, फिर स्टेट के थर्ड राउंड में जाएँगे, तो साथ साथ आपको स्टेट का भी मैनेज करना है और MCC का भी मैनेज करना है। इन दोनों का मैनेज कैसे करना है इसके बारे में मैं आपको एक सेपरेट वीडियो बना करके समझा दूँगा। अब आप Counselling के बारे में और जानकारी लेना चाहते हैं तो इसके लिए हमारे तीन बुक अवेलेबल हैं। MCC all india quota की बुक भी अवेलेबल है, स्टेट की बुक भी अवेलेबल है, ayush वेटनरी की बुक भी अवेलेबल है। इन बुक्स में मैंने बहुत कुछ जानकारी दे रखी है, पूरे सारा सब कुछ सिस्टम मैंने इसमें समझा रखा है। तो आइए आगे बात करते हैं हम इस बुक के बारे में। तो अगर जो ऑल इंडिया की बुक है उसमें AIIMS, JIPMER, AFMC, DU/IP, internal, central university, ESIC, deemed, central pool quota, इन सब के बारे में बहुत कुछ समझा रखा है। और चॉइस फिल दे रखा है 2024 के लिए आपको कैसे चॉइस फिल करनी है, कैसे कॉलेज सेलेक्ट करनी है। इसमें राउंड वाइज, कैटेगरी वाइज और कॉलेज वाइज कट ऑफ दे रखी है। उसमें इस साल के लिए आप 15 मार्क्स ऐड कर लो, देख लो आपको कौन सी कॉलेज मिल सकती है आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग इस साल। और बहुत कुछ जानकारी दे रखी है ऑल इंडिया की बुक में। इस प्रकार से चॉइस लिस्ट दे रखी है जिसमें स्टेब्लिश ईयर दे रखा है, स्टेट दे रखा है, ट्यूशन fees दे रखी है। और इसमें आपको यहाँ category wise, college wise, round wise यहाँ मैंने AIIMS के बारे में भी समझा रखा है, कट ऑफ के बारे में भी समझा रखा है, डीम्ड के बारे में, fees के बारे में, सेंट्रल पूल कोटा के बारे में, Counseling प्रोसेस first round का क्या रहेगा आपका, second राउंड का क्या रहेगा, फ्लो चार्ट के बारे में मैंने समझा दिया, उसको आप अभी अच्छी तरह से समझ सकते हैं। ऐसे ही स्टेट की बुक में ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल है। स्टेट की बुक में स्टेट वाइज दे रखा है, fees कितनी है, कट ऑफ कितनी है, आ, हर एक स्टेट का अलग अलग प्रोसीजर क्या है, first round में क्या प्रोसीजर होगा, सिक्योरिटी मनी कितनी डिपॉजिट करनी है, चॉइस कैसे फिल करनी है, डॉक्यूमेंट्स क्या रिक्वायरमेंट है, ऐसे ही ayush और वेटनरी के बारे में समझा रखा है। तो ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। ये हमारी बुक आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मोर पर जैसे ही क्लिक करेंगे, तीनों बुक्स का लिंक यहाँ है। इस जिस भी बुक के लिंक पर आप क्लिक करेंगे वहाँ से डाउनलोड हो जाएगी, या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी डाउनलोड कर सकते हैं इसको। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे, जो मोबाइल नंबर देंगे उस पर हम आपसे बात कर लेंगे।
आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। तो ये जानकारी थी। अगर आप हमारी वेबसाइट से बुक परचेज करना चाहते हैं तो इस प्रकार से क्लिक करके जो बुक आपको डाउनलोड करनी है वो ले सकते हैं इस प्रकार से। तो ये पूरा का पूरा Counseling प्रोसेस मैंने आपको समझा दिया है। ये Counseling प्रोसेस हो सकता है इस बार थोड़ा सा चेंज हो। चेंज होने की पॉसिबिलिटी कहाँ लग रही है? चेंज होने की पॉसिबिलिटी यहाँ लग रही है कि इस बार जिन कैंडिडेट्स ने ऑल इंडिया के थर्ड राउंड में admission ले लिया वो कैंडिडेट एलिजिबल थे स्टेट के थर्ड राउंड में, और जिन्होंने स्टेट के थर्ड राउंड में admission नहीं लिया, seat छोड़ दी, सॉरी ऑल इंडिया के थर्ड राउंड में admission नहीं लिया, seat छोड़ दी, वो कैंडिडेट स्टेट के थर्ड राउंड में एलिजिबल थे, स्टेट के थर्ड राउंड में seat छोड़ दी, वो स्ट्रे में एलिजिबल थे ऑल इंडिया में। ये कमी थी Counseling में MCC की में, जिसकी वजह से बहुत सारी सीटें stray vacancy round में वैकेंट हो गई थी और MCC को स्पेशल स्ट्रे कंडक्ट करवाना पड़ा। इसी वजह से, वजह आपको दोबारा बता देता हूं, ऑल इंडिया के थर्ड राउंड में जिन कैंडिडेट को seat अलॉट हो गई वो कैंडिडेट स्टेट में भी एलिजिबल थे थर्ड राउंड में, और जिन कैंडिडेट को स्टेट के थर्ड राउंड में seat मिल गई वो कैंडिडेट एलिजिबल थे ऑल इंडिया के स्ट्रे राउंड में। उसकी वजह से स्टूडेंट ने दो दो seat ले ली, यानी स्टेट में भी ले ली और ऑल इंडिया में भी ले ली। उसकी वजह से stray vacancy round में चाहे रूल एक साल बैन का हो नीट का, लेकिन उनको एक जगह seat तो मिलेगी, seat दो जगह अलॉट करवा ली, जिसकी वजह से ऑल इंडिया के stray vacancy round में seat वैकेंट हो गई और स्पेशल स्टे कंडक्ट करवाना पड़ा। तो हो सकता है इस बार ये कमी दूर कर दी जाए MCC की तरफ से, तो कुछ भी रूल में चेंज होगा मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, जैसे ही कोई चेंजिंग होगी हमारे चैनल पर आपको फर्स्ट में बिल्कुल ऑथेंटिक न्यूज मिलेगी। कोई किसी प्रकार की व्यूज लेने के लिए हमारे कोई लालच नहीं है ऐसा कि व्यूज के लिए मैं वीडियो बनाता हूं, ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी मिलेगी इस चैनल पर आपको। तो मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा, नई जानकारी के साथ आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।